चर्चित खबर की जो सौ करोड़ दो सौ करोड़ जिसमें घोटाले की चर्चा हो रही है। मामला जमीन का है, राजधानी लखनऊ का है, जहां पर डिफेंस कॉरिडोर बन रहा था और यह इलाका बंथरा के इलाके में भटगांव ग्राम सभा है जो सरोजनी नगर तहसील में पड़ती है, जहां अफसरों ने और बिचौलियों ने मिलकर जमीनों का खेल, पट्टे की जमीनों का खेल किया और करोड़ों करोड़ रुपया मुआवजा उठाया, जिसमें सरकारी कर्मचारी, अधिकारी, उनके नौकर, उनके ड्राइवर सब उपकृत हुए, सब इस लूट में शामिल रहे। तो एक बार फिर से डिफेंस कॉरिडोर के सैकड़ों करोड़ के जमीन के मुआवजे और लूट का जिन्न बाहर आया है और मामला इस समय इतना गरमाया हुआ है कि हाई कोर्ट इस पर लगातार डंडा चला रही है और उसने अब कहा है कि राजस्व परिषद अब इस पूरे मामले की एक टीम बनाकर जांच करेगी और तीन महीने में अपनी रिपोर्ट वो हाई कोर्ट में पेश करेगी। मामला इसलिए तूल पकड़ा है क्योंकि इसमें कई सारे अधिकारी दोषी पाए गए। बात शुरुआत यहां से होती है कि लखनऊ के पूर्व डी एम अभिषेक प्रकाश और लखनऊ की वर्तमान में मंडला आयुक्त रोशन जैकब, इन दोनों लोगों ने अलग अलग जांच कराई और दोनों के जांच विरोधाभासी हैं। अभिषेक प्रकाश की जांच रिपोर्ट ये कहती है कि भटगांव में डिफेंस कॉरिडोर की जमीन में कोई लूटपाट नहीं हुई, पट्टे की पत्रावलियों में कोई गड़बड़ी नहीं हुई, सब सही थे और मुआवजे सही बटे हैं। लेकिन कमिश्नर की जो जांच रिपोर्ट आई उसमें कई सारे लेखपाल, कानूनगो, तहसीलदार, एस डी एम ये सब दोषी साबित कर दिए गए और कहा गया कि पट्टा पत्रावलियों में घालमेल किया गया और उनको गलत ढंग से चढ़ाया गया, खरीद फरोख्त की गई और मुआवजा उठा लिया गया। तो अभिषेक प्रकाश के खास अमरपाल भी यहाँ पर एक ए डी एम हुआ करते थे, उनका भी नाम इस पूरे मामले में चल रहा है। और जितेंद्र कुमार सिंह जो कानूनगो था, जिसके बारे में जानते करोड़ों की संपत्ति राजस्व परिषद से लेके कहाँ तक उसके कनेक्शन थे, उसका भी नाम इस घोटाले में चल रहा है। तो ये लड़ाई ब्यूरोक्रेसी के दो ऐसे अफसरों की रिपोर्ट की है। एक कह रहा है कि हमने तीन बार जांच कराई, तीनों सही हैं, और एक कह रहा है कि ये जो पहले जांच हुई सब गलत थी, इसमें पूरा फराड किया गया है। तो पूर्व डी एम और वर्तमान मंडल आयुक्त की जो जांच रिपोर्ट है वो विरोधाभासी है, आमने सामने है और इसी वजह से हाई कोर्ट ने इस पूरे मामले में नाराजगी जताई है और जांच पर रोक लगाकर राजस्व परिषद को जांच सौंप दी है।
विवाद इसमें यह है कि जो पट्टा पत्रावलियां थीं उनको लेकर ये बवाल मचा। लोगों ने पट्टा पत्रावलियों की ज़मीन को नामांतरण करा लिया। बहुत सारे लोगों ने उन ज़मीनों की खरीद फरोख्त शुरू कर दी, उनको फर्जी ढंग से राजस्व रिकॉर्ड में दर्ज करवा दिया गया और इन सब चीज़ों के लिए तत्कालीन जिलाधिकारी अभिषेक प्रकाश द्वारा तीन बार जांच कराई गई, लेकिन उनकी जांच में वही सब पुराने लोग थे, उनके अपने खाए पिए। अभिषेक प्रकाश उत्तर प्रदेश के उन बदनाम अफसरों में शुमार हुए जिन्होंने न राजधानी लखनऊ में डिफेंस कॉरिडोर की ज़मीन में कई सारे भ्रष्टाचारियों को अपने इर्द गिर्द रखा, उनको संरक्षण दिया और जिसके चलते आज दो साल बाद भी ये घोटाला लगातार सुर्खियों में बना हुआ है। इसके बाद जब अभिषेक प्रकाश का तबादला हुआ और ये घोटाला रोज हंगामा मचाता रहा तो मंडलायुक्त रोशन जैकब को इसकी जांच सौंपी गई। उनकी पहली जांच रिपोर्ट को शासन ने नकार दिया था, फिर उसमें बदलाव हुआ और उसके बावजूद भी मंडलायुक्त ने बहुत सारे अफसरों को इसमें दोषी ठहराया। हाईकोर्ट ने उनकी इस जांच रिपोर्ट पर रोक लगा दी है और राजस्व परिषद को जांच सौंपी है। कहा है कि तीन महीने में जांच रिपोर्ट पूरी करके दें। लेकिन ये साफ है कि मंडलायुक्त ने कहा कि सारी जो पट्टा पत्रावलियां हैं उनकी रिपोर्ट में वो जाली पाई गई हैं। क्रय विक्रय से राजकोष को भारी नुकसान पहुंचाया गया है और ऐसा अफसरों और दलालों ने मिलकर किया है, जिसमें उन्होंने तत्कालीन कानूनगो राधेश्याम, जितेंद्र कुमार, तहसीलदार उमेश सिंह, ज्ञानेंद्र द्विवेदी, एस डी एम संतोष कुमार, शंभू शरण, इन लोगों को जिम्मेदार बताया था। और उस समय अभिलेखों का परीक्षण किए बिना विक्रय की अनुमति देने वाले तत्कालीन ए डी एम प्रशासन अमरपाल सिंह भी इसमें दोषी बनाए गए हैं। अमरपाल सिंह अभिषेक प्रकाश के बेहद करीबी अफसरों में थे, उनके राजदार थे और कहा जाए तो वो भी एक खजांची की तरह काम करते थे। अब मंडलायुक्त के जांच पर हाईकोर्ट ने जांच तो बदल दी है, लेकिन ये बात आज भी महत्व रखती है कि भटगांव में जमीनों के मामले में अफसरों ने लूटपाट की। जब जाना कि वहां डिफेंस कॉरिडोर बनना है तो उसके पहले ही लोगों ने जमीनें खरीदनी शुरू कर दी। तमाम सारे लेखपालों ने, कानूनगों ने अपने ड्राइवर के नाम, चपरासी के नाम, अपने नौकरों के नाम जमीनें खरीदी, रिश्तेदारों के नाम खरीदी और बाद में उसका मुआवजा चार चार गुना उठा लिया। भ्रष्टाचार खुली और नंगी आंखों से किया गया। कई बार ये मुद्दा उठता रहा, लेकिन अभिषेक प्रकाश पर सरकार ने आज तक कोई कार्रवाई नहीं की। जांच जांच चल रही है, अब इसका हश्र क्या होगा ये आने वाले वक्त में तय होगा। लेकिन हाईकोर्ट की जो सख्ती है वो दिखाती है कि कहीं ना कहीं इस बार ऊंट किसी न किसी करवट बैठेगा जरूर।